Zoyan classes में आपका स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे, जैसे कि आप लोगों ने मेरे पिछले वीडियो में देखा ही होगा कि आ, हमने turning point जो है Unit-1 का जो सेक्शन सी है द turning point, उसका हमने डी मैंने डी, डीप उसका एक्सप्लेनेशन दे दिया है उस वीडियो में। आप, आप मेरे लास्ट वीडियो में जाके देख सकते हैं और इसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। और अभी हम उसमें समरी भी दिया गया है, लेकिन हम फिर से एक बार अच्छे से समरी देखते हुए, समझते हुए इसमें हम समरी देखते हैं कि क्या कहा गया है। The turning point is an edited extract from My Teachers by Doctor A P J Abdul Kalam. जैसे कि मैंने बताया है लास्ट वीडियो में कि ये अब्दुल कलाम जी ने जो है अपनी टीचर्स से इंस्पायर हो करके ये turning point जो है उन्होंने लिखा अपनी लाइफ के बारे में कि उनके लाइफ में जो है turning point किस तरह रहा है, क्या चेंजेस रहा उनका जो लाइफ में उनका turning point आया है। तो ये इंस्पायर होके जो है doctor A P J Abdul Kalam ने लिखा है the turning point. The turning point means an important change in the life of a person. ये एक लाइफ में सभी का इम्पोर्टेंट जो चेंज आता है, turning point हर किसी के लाइफ में किसी ना किसी तरह का एक turning point आता ही है। This is a true true story of Abdul Kalam that made a turning point in his life. उनका ये एक सच्ची कहानी पर आधारित है। उन्होंने कैसे इंस्पायर होकर के turning point जो है, आप उनकी लाइफ में कैसे turning point रहा, क्या जो वाकया हुआ या किस बात पर और किस मोड़ पर उनका जो लाइफ में जो है वो turning point आया। When he was in class 5, one day his teacher Shri Shiva Subramanya Iyer taught him about a bird's flight in the class. जैसे कि चैप्टर में मैंने एक्सप्लेनेशन दिया ही है कि जो श्री शिवा सुब्रमण्य अय्यर जो कि उनके जो सब्जेक्ट टीचर थे, उन्होंने इंग्लिश टीचर ने क्लास में एक्सप्लेन किया कि कैसे बर्ड्स फ्लाइट क्या होता है जब वो क्लास 5 में थे। जब teacher, when the teacher explained in the class about birds flight, most of the students including Kalam had not understood the lesson. जब उन, उनके टीचर ने एक्सप्लेन किया क्लास में कि किस तरह एक बर्ड्स का, एक बर्ड्स का फ्लाइट, कैसे बर्ड्स उड़ते हैं, कैसे उनका जो कॉम्बिनेशन होता है वो किस तरह होता है, किस तरह वो लोग फॉर्मेशन करते हैं, जैसे कि अपने विंग्स को फ्लैप करते हुए वो लोग एक फॉर्मेशन बनाते हैं। इस तरह का आपने पिक्चर में भी देखा ही होगा कि किस तरह से उनका बर्ड्स का फॉर्मेशन होता है।
तो लेकिन किसी को समझ में ही नहीं आया था। क्लास में जो थियरी क्लास चल रही थी उसमें किसी को समझ में नहीं आया। तो वो और उनमें से एक कलाम सर भी थे जो including Kalam had not understood the lesson. So the teacher took them all to the sea shore of Rameswaram, जो कि बर्थ प्लेस है कलाम जी का, रामेश्वरम जो कि चेन्नई में है, टू टीच देम प्रैक्टिकली। उन्होंने डिसाइड किया कि अब मुझे बच्चों को थियरी क्लास नहीं देना, अब मुझे बच्चों को डायरेक्टली जो मैं पढ़ा रहा हूँ उसे हमको बीच में जा कर के उसे प्रैक्टिकली दिखाना है ताकि बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे से समझ में आए। तो उन्होंने जो बर्ड्स फॉर्मेशन इस तरह के बने हुए थे, किस तरह के, the teacher showed them, the teacher showed them how a bird flies. He asked the students to look at the tail and the combination of flapping wings and twisting tail. किस तरह से बर्ड्स जो है फ्लैप कर कर के जो ट्विस्ट करते हैं, अपने टेल को ट्विस्ट करते हैं, उनके टेल को ऑब्जर्व करने का, करने को कहा बच्चों से। और उन्होंने क्या किया, <clears throat> उन्होंने जो है बच्चों से देखने के लिए कहा कि प्रैक्टिकली आप देखो और समझो इस बात को कि कैसे बर्ड्स फ्लाइट जो है कैसे फॉर्म अप हो रहा है। ठीक है, तो इसमें जो है सारे बच्चे इंटरेस्ट लेकर के देख रहे हैं कि सर हमारे जो है इतने अच्छे से हम लोग को समझा रहे हैं। The teacher explained how the teacher explained how the birds changed the direction and position, could fly in the direction they wanted to. किस तरह से वो अपना, जो बर्ड्स जो है अपना जो फॉर्मेशन कर रहे हैं, जब एक बर्ड जो सामने की जो बर्ड होती है वो डायरेक्शन जब चेंज करते हैं तो बाकी सारे भी उसके जो है पीछे फॉलो अप करते हैं। इसी तरह जो है बाकी सारे भी जो फॉलो कर रहे हैं, सारे कुछ जो बर्ड्स हैं वो फ्लाई कर रहे हैं और जिस भी डायरेक्शन में वो चाहते हैं उस डायरेक्शन में वो जा सकते हैं। The teacher explain how the birds how the birds change the direction and position and they could fly
Could fly in the direction they wanted to. तो बर्ड्स जो हैं किसी भी डायरेक्शन में चाहे वो उड़ सकते हैं। After that after that all the students understood the lesson of a bird's flight. इसके बाद जो है सभी बच्चों को जो बर्ड्स फ्लाइट के बारे में है सारा चीज़ समझ में आ गया था अच्छे से, जब वो प्रैक्टिकल उन्होंने रामेश्वरम के शीशोर में देखा। For Kalam the lesson was not merely For Kalam, the lesson was not merely an understanding of how a bird flies. He decided that he wanted to study all he could about the concept of flight. So he took his teacher's advice about the further study of science.
यहाँ पर जो बा, बाकी बच्चे तो सेटिस्फाइड हो गए थे कि हमको चलो सारा चीज़ समझ में आ गया अच्छे से, और जो है कलाम सर जो सेटिस्फाइड नहीं थे इसलिए क्योंकि उन, उनके मन में ये था कि मुझे जो भी कुछ करना है सारा चीज़ मुझे जो है सारा चीज़ मुझे अच्छे से समझना है कॉन्सेप्ट ऑफ फ्लाइट के बारे में कि सारा क्या जो होता है फ्लाइट, फ्लाइट के बारे में उन्हें सारा चीज़ समझना था कॉन्सेप्ट उनके टीचर के मदद से। He decided that he wanted to study, he wanted to study all he could about the concept of flight. So he took his teacher's advice about the further study of science. He became a rocket engineer and aerospace engineer and a technologist. उन्होंने अपनी पढ़ाई को लेकर डिसीजन बनाने के लिए उन्होंने अपने टीचर्स का एडवाइस लिया, क्योंकि उन्हें जैसे उड़ने का, जैसे मान लीजिए, अ, उड़ने का मतलब ये है कि उनको वो चीज़ देखते हुए वो इंस्पायर हुए कि किस तरह मतलब जैसे बर्ड्स उड़ सकते हैं तो इंसान भी एक ना एक दिन उड़ेंगे ज़रूर, कि हेलीकॉप्टर्स, जैसे कि हेलीकॉप्टर्स है, एरोप्लेन है और रॉकेट वगैरह है। तो इस तरह से उन्होंने सोचा कि ये कॉन्सेप्ट जो है अच्छे से क्लियर होना चाहिए ताकि मुझे सारा चीज़ कॉन्सेप्ट इसके बारे में जानना है। और उसके अच्छे से जानने के चलते उन्होंने क्या किया कि उन्होंने अपने स्टडीज़ को साइंस के साथ कंटिन्यू किया। He became a rocket engineer and aerospace engineer and a technologist. उन्होंने सारा चीज़ जो है अपना करियर ही उन्होंने सेलेक्ट किया इस तरह कि उनको सारा चीज़ फ्लाइट के बारे में जानना है, क्योंकि वो उनका एक turning point रहा है। और स्टूडेंट्स, ज-, जैसे कि मैंने पहले भी वीडियो में बताया है कि किस तरह लोगों के, अ, मतलब लाइफ में एक turning point आता है, वैसे सभी के लाइफ में, आपके लाइफ में क्या-क्या turning point रहा है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और but the memory of his teacher encouraging his to become a successful person was up to the end of Kalam's life. ये उसके लाइफ में ये याद जो है ये यादगार रहा हमेशा के लिए कि किस तरह से उनके एक टीचर ने उनको एंकरेज किया, हर चीज़ के लिए, अ, एंकरेज किया कि कै-, कैसा एक सक्सेसफुल पर्सन बनने के लिए क्या चाहिए। और ये उनके लाइफ के एंड तक भी इनका, उनके जो टीचर्स के जो टीचिंग्स है वो हमेशा उनके लाइफ में एक यादगार बन के, एक मेमोरी बन करके रहा है।
अब चलिए समरी का एंड करते हुए अब हम लोग यहाँ पर जानते हैं question answers. Read to understand, answer these questions with reference to the context. अब यहाँ पे हम लोग क्या जानेंगे, क्वेश्चन आंसर्स जो है रीड टू अंडरस्टैंड। यहाँ पर जो उनका एक्सरसाइज दिया हुआ है, टेक्सचुअल एक्सरसाइज है, हम उसको पढ़ देते हैं। यहाँ पे डायरेक्ट आंसर, आंसर लिखा हुआ है और आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और इसे या फिर वीडियो को रुका करके आप पॉज करके भी लिख सकते हैं, नोट डाउन कर सकते हैं। I said I had not understood. Many students said that they too had not understood. Our teachers was really concerned about this, but he did not get upset by our response. तो देखिए ये एक कोट या फिर एक सेंटेंस लिया गया है, पैराग्राफ लिया गया है एक, इस टेक्सचुअल एक टेक्स्ट से जो कि अब्दुल कलाम जी का है द turning point, उसी से ये एक पैराग्राफ लिया गया है। उसमें उससे हमको क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं इसी पैराग्राफ से। Who said these lines, तो हमारा आंसर जो है डॉक्टर अब A P J Abdul Kalam said these lines, हमारे आंसर ये हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं। What had the speaker and other students not understood? ऐसा क्या है जो स्पीकर और दूसरे स्टूडेंट्स भी, बाकी स्टूडेंट्स भी समझ नहीं पाए? स्पीकर कौन है यहाँ पे? अब्दुल कलाम है। The speaker and the other students had not understood the dynamics of the bird's flight. दो जो है यहाँ पे क्या बोला गया है कि जो टीच, स्पीकर है और जो बाकी के स्टूडेंट्स है वो क्या नहीं समझ पाए थे? The dynamics of the bird's flight, कि उसका क्या टेक्निक है, क्या प्रोसेस है जो, बर्ड्स इस तरह से, और इसी वजह से तो वो उनके टीचर ने उनको सी शोर में ले जा कर के अच्छे से समझाया था। अब तीसरा क्वेश्चन है, what did the teacher do to help the students understand? What did the teacher do to help the students understand? तो इसका आंसर ये है कि the teacher took, the teacher took all the students to the sea shore of Rameswaram to help them understand. ठीक है, वहाँ पे, जैसा कि मैंने बताया आपको पहले भी कि टीचर जो है बाकी जो बच्चों को समझ नहीं आ रहा था, इसलिए उन्होंने क्या किया, सभी बच्चों को, रामेश्वरम के जो सी शोर है वहाँ पे उनको ले गए ताकि बच्चों को प्रैक्टिकली अच्छे से समझ में आ जाए। ठीक है, चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं फिर। Answer these questions briefly. अब सेक्शन नंबर बी में हम आ चुके हैं। सेक्शन नंबर बी में हम लोग देखते हैं, इसमें भी क्वेश्चंस दिए गए हैं। ब्रीफली हमको एक, बड़े ही आंसर देना है, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन है, how did the teacher explain a bird's flight. तो यहाँ पे क्या पूछा गया है, टीचर, टीचर ने कैसे एक्सप्लेन किया बर्ड्स फ्लाइट को? The teacher explained a bird's flight in theory as well as in practical. He took the students to the seashore of Rameshwaram to help them understand the dynamics of birds flight. ठीक है, यहाँ पे थोड़ा स्पेलिंग मिस्टेक है, यह रामेश्वरम है, रामेश्वरम, रामेश्वरम, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है third question, sorry second question, what did the student observe on the sea shore. तो स्टूडेंट्स ने क्या देखा सी शोर में, क्या ऑब्जर्व किया उन्होंने? The students observed how the birds change direction and position by a combination of flap, flapped wings and twisted tails and could fly in the direction they wanted to. उन्होंने किस तरह से अपना डायरेक्शन को, अपने पोजीशन को चेंज किया, हमने बताया है वो किसी भी पोजीशन, किसी भी डायरेक्शन को वो लोग फॉलो करते हैं। और कैसे अपने विंग्स को combination of flapped wings, flapping, flap करते हुए, जैसे कि जो ये दो विंग्स है इसको कैसे वो फ्लैप करते हुए आगे बढ़ते हैं और ट्विस्ट करते हैं अपने टेल को जो है ट्विस्ट करते हुए, and could fly in the direction they wanted to. तो अपना वो डायरेक्शन, जो भी डायरेक्शन में वो जाना चाहते हैं वो उस तरह से जाते हैं अपने डायरेक्शन को चेंज करते हुए। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। हम लोग का थर्ड क्वेश्चन जो है, how do a bird's wings and tail help it fly. तो कैसे जो है बर्ड्स का विंग्स जो है और टेल जो है फ्लाई करने में, उड़ने में कैसे मदद करता है? तो क्या है इसका आंसर बच्चों? देखिए, the birds wings flapped to generate lift and combination of flapping wings and twisting tails help it fly. देखिए यहाँ पे क्या बोला गया है कि बर्ड्स विंग्स जो है फ्लैप करता है तब वो क्या होता है, लिफ्ट जनरेट करता है। लिफ्ट जनरेट ऊपर की तरफ बढ़ने के लिए, ताकि वो जो नीचे से ऊपर जाते हैं इस तरह से वो लिफ्ट जनरेट होता है वहाँ पे। और combination of flapping wings and twisting tail, जो टेल का ट्विस्ट होना और विंग्स का जो फ्लैप होना, इससे क्या होता है कि बर्ड्स जो है ऊपर उड़ पाते हैं। ठीक है, चलिए फोर्थ का जो क्वेश्चन है उसको हम पढ़ लेते हैं एक बार। What decision did Kalam make while standing on the sea shore? तो सी शोर में खड़े होते हुए कलाम जी ने क्या डिसीजन लिया? तो इसका आंसर क्या है आप जानते ही हैं। Kalam made a decision to study all he could about the concept of flight. तो उन्होंने सी शोर में खड़े होते हुए उसी मौके पर उस, वो वहाँ पर जो प्रैक्टिकल चल रहा था सी शोर में, उसको देखते हुए उन्होंने अपने लाइफ के लिए डिसाइड किया, क्योंकि वो मानते थे कि वही उनका एक turning point है जहाँ से वो कुछ अपने लाइफ के लिए उन्होंने सोचा कि मुझे फ्यूचर में क्या करना है, मुझे फ्यूचर में क्या पढ़ना है और मुझे क्या बनना है। तो जैसे कि सब कोई डिसाइड नहीं कर पाते, लेकिन कलाम सर जो है अपने क्लास फाइव में ही सारा चीज़ डिसाइड कर लिया था कि मुझे आगे जाके क्या करना है और मैं लाइफ में क्या बनने वाला हूँ या क्या करना है, तो क्या स्टडी करना है, और लाइफ में कुछ आगे बढ़ने के लिए स्टडी भी करना पड़ता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, फिफ्थ क्वेश्चन क्या है हम लोग का, what subjects did Kalam study to attain his goal in life? तो कलाम जी ने कौन सा सब्जेक्ट चूज किया, सेलेक्ट किया अपने लाइफ में आगे बढ़ने के लिए? तो इसका आंसर होगा Kalam studied science, he took up physics and then went on to study engineering at Madras Institute of Technology to attain his goal in life. देखिए तो उन, उनका क्या रहा <clears throat> डिसीजन कि मुझे अब साइंस ही लेकर के पढ़ना है। तो उन्होंने फिजिक्स, फिजिक्स की पढ़ाई की, फिजिक्स पढ़ाई की, फिर बाद में then he went to study engineering, फिर उन्होंने इंजीनियरिंग किया मद्रास इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी में, वहाँ पे उन्होंने इंजीनियरिंग किया। फिर एरोनॉटिकल्स जो, अ, उसमें उन्होंने ज्वाइन किया था। ठीक है, तो ये रहा आप लोग, अ, हम हमारा फाइव आंसर्स जो कि questions briefly, answer these questions briefly. Section B हम लोग का कंप्लीट हुआ यहाँ पर। चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। <clears throat> Discuss and write, discuss and write पर हम लोग देखेंगे। यहाँ पर जो है write one incident each to show that Shri Sivasubramania Iyer showed the following qualities, patience और इंस्पिरेशन। ये दो चीज़ उनके टीचर ने किस तरह से दिखाया, तो वही चीज़ हम, अ, यहाँ पर बताएंगे। पेशेंस, तो उनके टीचर में पेशेंस किस तरह था। When the te- when the students had not understood his explanation in the class, he did not get upset.
जब स्टूडेंट्स जो उनका थियरी क्लास जब चल रहा था, स्टूडेंट्स को तो इंटरेस्ट ही नहीं आया, ना ही समझ में आया। जब समझ में नहीं, नहीं आ रहा था क्लास में तो उन्हें इंटरेस्टिंग भी नहीं लगा, बहुत बोरिंग सा लगा। तो उन्होंने क्या किया, instead he took all the students to the sea shore to teach them practically. वो बोर नहीं होते हुए उन्होंने क्या किया, अपसेट नहीं हुआ कि चलो मेरी एक्सप्लेनेशन जो है वो समझ में नहीं आया बच्चों को, तो उन्हें एक प्रैक्टिकल दिखाना बेहद ही ज़रूरी था। तो उन्होंने अपने स्टूडेंट्स को जो है सारे को इकट्ठा कर कर उन्होंने डिसाइड किया कि इवनिंग में सी शोर में जाते हैं। चलिए, तो उनका ये एक पेशेंस था, उनके अंदर एक धैर्य था। धैर्य के साथ उन्होंने बच्चों पर गुस्सा नहीं दिखाते हुए अपना जो है उन्होंने थियरी क्लास को प्रैक्टिकली भी दिखाया बच्चों को। ठीक है, वो इंस्पिरेशन कैसे बने बच्चों के लिए, वो इंस्पायर कैसे, इंस्पिरेशन कैसे बने कि ये मेरे आइडियल, आइडल है, हमें इसी टीचर को फॉलो करना चाहिए, जो ये बोलते हैं वही सारा सही है। इंस्पिरेशन कोई ना कोई आ, किसी ना किसी को देख करके इंस्पायर होते हैं अपने लाइफ में। तो बच्चों के लिए इंस्पिरेशन कैसे थे? तो he inspired his students, he believed in igniting the young minds by allowing them to ask questions and they answering till it achieve complete understanding. तो ये एक टीचर की तरफ से फ्रीडम था। उनके सर जो है इंस्पिरेशन कैसे बने बच्चों के लिए, वो यंग माइंड के लिए जो है इंस्पिरेशन थे, क्योंकि उनका मानना ये था कि बच्चों को अलाउ कर किया जाना चाहिए ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पूछ सके। जो उनका डाउट है, अगर वो क्वेश्चन नहीं पूछेंगे तो उनको समझ में कैसे आएगा, अगर क्वेश्चन नहीं पूछेंगे तो उनके मन में जो है डाउट हमेशा के लिए रह जाएगा। तो इसीलिए answering till it achieve complete understanding, जब तक वो पूरा कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग समझ में नहीं आते, क्लियर कॉन्सेप्ट उनको नहीं हो जाता, उनका क्वेश्चन को आंसर कंप्लीटली अच्छे तरीके से देना चाहिए। तो इस तरह बच्चों को जो अलाउ करना है आस्किंग फॉर आस्किंग क्वेश्चंस, तो ये जो है बच्चों के लिए एक इंस्पिरेशन था। टीचर, अ, जो है बच्चों के लिए इंस्पिरेशन बन गए थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम लोग। Describe the incident that prove to be a turning point in the life of doctor A P J Abdul Kalam. Incident हम लोग को बताना है कि कौन सा ऐसा इंसिडेंट था जिसमें अब्दुल कलाम का जो है turning point साबित हुआ। तो ऐसा कौन सा इंसिडेंट था, चलिए हम लोग देखते हैं इसका आंसर क्या है। <clears throat> The incident that proved to be a turning point in the life of Doctor A P Doctor Kalam was the day on which his teacher took them to the seashore and he understand understood the dynamics of a flight with a practical example. तो ये इसका आंसर रहा जो कि बच्चों ने प्रैक्टिकली जा कर के डायनामिक्स देखा फ्लाइट जो कि बर्ड्स का फ्लाइट किस तरह होता है, कैसे उड़ते हैं। यही वो इंसिडेंट था जो डॉक्टर कलाम जी के लाइफ में turning point बना और यही वो इंसिडेंट था कि उन्होंने अपने लाइफ में जो सब्जेक्ट सिलेक्शन किया, इसी वजह से सिलेक्शन किया और इसी वजह से वो मिसाइल मैन भी कहलाए अपने देश के। और जैसा कि हम सब जानते ही हैं, मिसाइल मैन का नाम ही उनके टैग लग चुका है डॉक्टर कलाम जी का। तो इसी तरह उनका एक लाइफ में turning point रहा है। चलिए अब हो गया हम लोग का। अब हम लोग बढ़ते हैं सेक्शन बी की तरफ, जो कि refer to a dictionary to find the different meaning of these words and use them in sentence to show the difference in their meanings. चलिए ये क्वेश्चन को देख लेते हैं हम लोग। <clears throat> यहाँ पे हम लोग डिक्शनरी से रेफर करते हैं। Refer the dictionary to find the different meanings of these words and use them in sentences to show the difference in their meanings. Lift, अब लिफ्ट देखिए, लिफ्ट यहाँ पे एक वर्ड है, तो ये लिफ्ट का हम सेंटेंस में कैसे यूज़ करेंगे? लिफ्ट योर आर्म्स जेंटली, ठीक है। We went upstairs by lift. तो लिफ्ट का हम लोग किस तरह से सेंटेंस में यूज़ कर सकते हैं? लिफ्ट मतलब उठाना, तो अपने आर्म्स को हम जेंटली उठा रहे हैं। और दूसरा सेंटेंस आपका हो गया, टू सेंटेंस हम बना रहे हैं। आप लोग अपने से भी खुद से भी बना सकते हैं, जो भी उसमें वर्ड लिफ्ट आना चाहिए, ठीक है। चलो दूसरा वर्ड है ड्रैग है। ड्रैग, ड्रैग का मतलब है कि कोई चीज़ को खींचना। He drags his bag on the floor, she drags her toys on the floor. किसी को मतलब ड्रैग करते हुए मतलब एक दस, एक जगह से, एक जगह से दूसरे जगह लेके जाना, ड्रैग करना, तो वही ड्रैग होता है। ड्र्यूज, तीसरा वर्ड है हम लोग का drews. She drew a nice picture. यहाँ पे देखिए ड्रू मतलब वो एक बहुत ही अच्छा पिक्चर बना रही है, ठीक है। He drew our attention towards his activity, तो उसने अपने तरफ आकर्षित किया, अपने तरफ अटेंशन सभी का आकर्षित किया, है ना। चलिए ये हो गया। अब सेक्शन सी की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। सेक्शन सी में हम लोग क्या देखेंगे? <clears throat> सेक्शन सी में है, देखिए यहाँ पे दिया है choose any five uncountable uncountable nouns to make sentences of your own. यहाँ पे अनकाउंटेबल नाउन हमको यूज़ करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए पाँच हमको सेलेक्ट करना है, तो बहुत सारा दिया गया है टेक्स्ट बुक में, फर्नीचर है, स्लीप है, सनशाइन है, एडवाइस, मोटिवेशन, होमवर्क है, चाइल्डहुड। तो हम, हमने अपना पाँच सेलेक्ट किया है, तो आप भी अपना कोई भी सेलेक्ट कर सकते हो। तो मैंने जो सेलेक्ट किया है स्लीप है। She had a sound sleep, she had a sound sleep. तो यहाँ पे जो है अनकाउंटेबल नाउन है, हम उनको कैसे यूज़ कर रहे हैं, अपने जो वर्ड्स बना करके उसमें सेंटेंस फ्रेम कर रहे हैं हम। Nouns to make sentences of your own. तो यहाँ से बहुत सारा चीज़ दिया हुआ है, बहुत सारा सेंटेंस मतलब वर्ड्स दिए गए हैं जिनका आपको खुद से एक सेंटेंस बनाना, फ्रेम करना है, ठीक है, उसका मीनिंग के साथ। Sleep, she had a sound sleep. Sleep का मतलब है सोना, तो वो एक साउंड स्लीप जो खराटे या आवाज़ करके जो सोते हैं उसी को बोलते हैं। She had a sound sleep. Advice, advice मतलब to obey to your elders advice, अपने से बड़ों का आज्ञा मानना। ओके, होमवर्क, होमवर्क तो बच्चों सभी जानते ही हैं। We should complete our homework before going to school. हम लोग को तो अपना स्कूल होमवर्क कंप्लीट कर कर ही स्कूल जाना चाहिए, है ना। ये तो बात बिल्कुल भी सही है, होमवर्क तो कंप्लीट करके जाना है भाई, नहीं तो पनिशमेंट फेस करना होगा। चलिए, hair, she has a long and beautiful hair. तो किसी लड़की का अगर हम देख रहे हैं तो उसके लंबे और सुंदर बाल है, तो वही। अब चाइल्डहुड, चाइल्डहुड भी देखिए यहाँ पर है, childhood days have sweet memories, है ना। तो ये सारे जो है अनकाउंटेबल नाउन्स है जो काउंट हम नहीं कर सकते हैं, लेकिन जो है उनका हम सेंटेंस में कैसे प्रयोग करते हैं वो हम लोगों ने यहाँ पे सेंटेंस के थ्रू जाना हम लोगों ने। और <clears throat> मैं आशा करती हूँ कि सभी को इसका जो चैप्टर एक्सप्लेनेशन रहा, समरी रहा या एक्सरसाइज रहा, सभी को बहुत ही अच्छे से समझ में आया है। और मैं उम्मीद करती हूँ कि आगे भी इस तरह आपको अच्छे अच्छे मतलब चीज़ें लर्न करने के लिए, समझने के लिए मिलेंगी। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो उसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आपको नए से नए नोटिफिकेशंस मिलते रहें। Till then, thank you and bye bye.